हेलो गाइस, तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपनी फेवरेट रेसिपी। मम्मी जब भी इस रेसिपी को बनाती थी तो मैं हमेशा मम्मी से बोलती थी, मम्मी थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही बनाना, मुझे नेक्स्ट टाइम फिर से खाना है ये। तो मैं यहाँ बनाने जा रही हूँ कढ़ी पकौड़ा, तो जिसके लिए मैंने यहाँ लिया है डेढ़ कप के करीब दही, उसमें ढाई चम्मच के करीब मैंने इसमें बेसन डाल दिया और अच्छे से इसको फेंट लिया है, एक भी लम्स इसमें ना रही, देखिए कुछ इस तरीके से। देन उसके बाद मैंने यहाँ अभी डाला है एक गिलास के करीब पानी। बाउल थोड़ा सा छोटा था तो मैंने अभी एक गिलास के करीब पानी डाला है, बाद में हम और ऐड करेंगे। फिर मैंने एक बाउल में लिया दो से ढाई चम्मच के करीब बेसन, इसमें डाला थोड़ा सा पानी, नमक एंड बेकिंग सोडा। उसके बाद एक स्मूथ सा पेस्ट बना करके तैयार कर लिया था पकौड़ियों के लिए। कढ़ाई में लिया कच्ची धानी सरसों का तेल और उसमें हाथ से जो है पकौड़े डालने स्टार्ट कर दिए थे। अगर आप हाथ से कंफर्टेबल ना हो तो आप स्पून से भी डाल सकते हो। एंड then उसके बाद इसको गोल्डन फ्राई होने तक पका लिया था। ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट एंड फूले फूले बने थे। और उसी कढ़ाई में जो तेल था ना उसमें मैंने डाल दिया था हींग, जीरा, थोड़ा सा मेथी दाना, कश्मीरी लाल मिर्ची साबुत वाली, एंड उसमें डाल दिया था थोड़ा सा हरी मिर्ची और थोड़ी सी करी लीव्स। करी लीव्स का बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है मेथी दाने का। फिर उसके बाद इसमें डाला हाफ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्ची एंड अच्छे से इसको जो है भून लिया था। इस टाइम पे गैस का फ्लेम मैंने मसाले डालते समय बंद कर दिया था क्योंकि मसाले जो है जल जाते हैं। देन उसके बाद इसमें जो हमने दही और बेसन का घोल बना करके तैयार किया था वो पहले मैंने एक कप के करीब पानी डाला था, उसके बाद मैंने तीन कप के करीब और पानी डाल दिया था, तीन ग्लास के करीब। और उसके बाद अब इसको कंटिन्यूसली चलाना है। अभी आप इसको दस मिनट बाद देखोगे तो इसमें एकदम ही अच्छे से उबाला जाएगा। उबालाते समय मैंने इसमें डाल दिए थे पकौड़ियाँ। आप चाहें तो इसमें कोई और भी वेजिटेबल डाल सकते हो, जैसे कि पालक हो गया, मूली हो गया, बट मैंने यहाँ डाली हैं पकौड़ियाँ। और उस टाइम पे गैस का फ्लेम जो है एकदम ही लो कर दिया है और डाल दिया है इसमें नमक। और कम से कम बीस से पच्चीस मिनट तक इसको बिल्कुल ही सिम गैस पर पकाना है। बीस से पच्चीस मिनट बाद देखोगे कि कढ़ी एकदम ही अच्छे से पक चुकी है, तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। एक पैन में लिया है डेढ़ चम्मच के करीब घी, उसमें डालें थोड़े से मस्टर्ड सीड एंड थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर और गैस का फ्लेम बंद कर दिया। इससे जो है कढ़ी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर आता है। कई लोग जो है ऊपर से तड़का लगाते हैं, बट तड़का हमने पहले ही लगा दिया तो, तो अभी ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। सिर्फ सिंपल जो है घी में कश्मीरी लाल मिर्ची डाल देनी है, इससे बहुत ही बढ़िया कलर आया। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और अब मैं इसमें डाल दूँगी कटा हुआ धनिया पत्ता, ऊपर से बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। सो, ये मैंने डाल दिया है इसमें धनिया पत्ता एंड थोड़ा सा गरम मसाला। गर्मा गर्म कढ़ी सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है। आप इसको चावल रोटी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। और आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना कि कढ़ी किस किस की फेवरेट है, मेरी तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। वीडियो पसंद आया तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.